Hello and welcome guys, स्वागत है आपका FANTASY DECENT CHALLENGER में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे Dream11 Trinidad T10 BLAST की, जो कि मैच होने वाला है यहाँ से Steel Plant Strikers versus Blue Devil के बीच में। तो चलिए दोनों ही टीम के प्लेयर पर एक बार नजर कर लेते हैं, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से स्मॉल लीग में लेके जा सकते हैं, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से ग्रैंड लीग में लेके जा सकते हैं, कौन सा प्लेयर हमारे लिए कैप्टनशिप और वाइस कैप्टनशिप के लिए बेस्ट चॉइस रहने वाला है, उसके बारे में बात कर लेंगे। PITCH REPORT देख लेते हैं एक बार और लास्ट में हमारी फैंटासी टीम देख लेते हैं एक बार के कौन से प्लेयर को हमें लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से अवॉइड करके जा सकते हैं। ये सारी डिटेल्स इसी वीडियो में कवर कर लेंगे। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो बात करें इस मैच की, इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा कि यूट्यूब चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि पूरी टूर्नामेंट हम लोग कवर करने वाले हैं। उसके साथ साथ women's T twenty, M C A T twenty और यहाँ से M C T twenty club भी होने, शुरू होने वाला है। इसके साथ साथ E C L T ten भी शुरू होगा। ये सारी मैचेस आपको इसी, अ, चैनल पर मिलेगी, वो भी ऑफिशियल PLAYER STATS और एनालिसिस के साथ। तो और फिर क्या चाहिए, तो आप टे-, अ, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और टेलीग्राम से जुड़ जाएगा, क्योंकि फाइनल अपडेट और मेरी फाइनल स्मॉल लीग की टीम आपको जरूर मिल जाए। तो एक बार टेलीग्राम में जाके जरूर चेक कर लीजिएगा कि किस तरह से हम लोग यहाँ से विनिंग कर रहे हैं, और अच्छा लगे तो वहाँ से ज्वाइन जरूर करिएगा। बाकी इस मैच की बात करें तो ये मैच रात को 10 बजे, अ, Brian Lara stadium Tarouba Trinidad में खेला जाएगा। PITCH REPORT की बात करूँ तो यहाँ से बॉलिंग के लिए काफ़ी अच्छी पिच है, लेकिन फिर भी यहाँ से कैरेबियन पावर और यहाँ से, अ, टी टेन यानी कि, अ, आर या पार वाली गेम है तो यहाँ से बड़ा स्कोर भी आसानी से दिख सकता है। फिर भी एवरेज स्कोर की बात करो तो 100 से 120 रन के आसपास आपको स्कोर बनता हुआ दिखाई दे सकता है। बाकी चेजिंग रिकॉर्ड की बात करो तो इक्वली आंकड़े यहाँ से 16 मैचेस के अंदर 8 बार चेजिंग करने वाली टीम ने जीती है और 8 बार यहाँ से पहले बैटिंग करने वाली जीती है। लेकिन फिर भी थोड़ा सा एडवांटेज यहाँ से चेजिंग करने वाली टीम को रहता है, क्योंकि शुरुआत की, अ, जो कुछ मै-, मैचेस है वो सारी चेजिंग करने वाली टीम जीत रही थी, लेकिन पिछले कुछ मैचेस यहाँ से पहले बैटिंग करने वाली टीम जीत रही है। तो यहाँ से, अ, आंकड़े इक्वली है, लेकिन फिर भी यहाँ से चेजिंग करने वाले को थोड़ा सा ऐसे एडवांटेज रह सकता है। तो बात करते हैं यहाँ से टीम एस पी के की, तो 5 मैच खेली जहाँ से 3 मैच वो जीत के आ रही है, 2 मैच वो हार के आ रही है। एविन लेविस जबरदस्त फॉर्म में चल रहे हैं, इवन एज ए प्लेयर तो लेके जाएंगे कैप्टनशिप और वाइस कैप्टनशिप के लिए सीधी पिक यहाँ से एविन लेविस आज की मैच के लिए तो कम से कम होने वाले हैं, क्योंकि पिछले कुछ, अ, मैचेस की बात करें तो उन्होंने 5 मैचेस के अंदर 3 तो से-, यहाँ से 50 कर दी है। तो यहाँ से टी टेन के अंदर भी इनका ऐसा रिकॉर्ड है, तो इनको जरूर ट्राई करिएगा। इवन कैप्टनशिप और वाइस कैप्टनशिप के लिए सीधी पिक होने वाली है। बात करें यहाँ से एड्रियन अली, तो इनको ट्राई कर सकते हो, अ, सॉरी क्योंकि वो, अ, 5वें नंबर पर बैटिंग कर रहे हैं, I think थोड़ा सा ऊपर नीचे हो सकता है। अ, यहाँ से लास्ट मैच के अंदर 5वें नंबर पर बैटिंग की थी, तो यहाँ से, अ, ये, ये थोड़े से इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, क्योंकि सामने वाली टीम के विकेट कीपर उनसे भी नीचे खेल रहे हैं, तो यहाँ से एड्रियन अली के ऊपर चांस ले सकते हो। अलेक्जेंडर वन डाउन खेल रहे हैं और पिछली कुछ मैचेस की बात करो तो सेकंड लास्ट मैच की बात करो तो इससे पहले, अ, 35 रन किए थे, not out और एक ओवर्स की गेंदबाजी भी की थी। पिछली दो मैचेस में बारह-बारह रन का स्कोर किया हुआ है, ओवर्स की नहीं, तो यहाँ से थोड़े से यहाँ से रिस्की हो सकते हैं, लेकिन फिर भी अगर कोई अच्छी चॉइस ना मिले तो जरूर ट्राई कर सकते हो। बाकी विकास मोहन, उनके आंकड़े काफ़ी अच्छे हैं यहाँ से, और रिकॉर्ड की बात करें तो यहाँ से 18 और 19, अ, तो दो बार अच्छा स्कोर किया, बाकी इतने कुछ खास इंपॉर्टेंट लगे नहीं है, तो यहाँ से थोड़े से रिस्की हो सकते हैं ये भी। बाकी मार्क डेल लास्ट मैच के अंदर ओपनिंग किए थे और 2 ओवर्स भी पूरी करते हैं, तो यहाँ से एज ए प्लेयर हमारे लिए वेरी इंपॉर्टेंट पिक बनते हैं, अ, इनको हम लेके जाएंगे। काली चरण काफ़ी नीचे खेले रहे, अ, तो इनको लेना थोड़ा सा रिस्की हो सकता है, अ, क्योंकि अगर बैटिंग नहीं आई तो यहाँ से हमारे लिए रिस्की प्लेयर हो सकते हैं। बाकी राइट आर्म ब्रेक बॉलिंग भी करवा सकते हैं। ओवर्स तो अभी तक की नहीं, लेकिन बैटिंग से थोड़ा नीचे पहले ऊपर बैटिंग करते थे, लास्ट मैच में थोड़े से नीचे आए थे। इमरान अली ने लास्ट मैच में बैटिंग से ज़बरदस्त परफॉर्मेंस दे दिया, टीम की कैप्टनशिप करवा रही है। सॉरी, इमरान अली ने, इमरान खान यहाँ से इससे पहले बैटिंग से इतना कुछ खास किया नहीं था, लेकिन लास्ट मैच के अंदर चौंतीस रन भी किए और दो ओवर्स की गेंदबाजी करते हुए दो विकेट्स भी लिए। तो अभी तो इनको हम लेके जाएंगे एज ए प्लेयर। थोड़ा सा रिस्क यहाँ से अफोर्ड कर सको तो इनको कैप्टनशिप वाइस कैप्टनशिप के तौर पर भी यूज कर सकते हो। अगर लास्ट मैच इसके परफॉर्मेंस के बेसिस पर हम लोग देखें तो हो सकता है आज के मैच के अंदर थोड़े से ऊपर भी खेल सकते हैं, क्योंकि ये सीरीज में हमने देखा है कि जो किसी भी मैच में चल जाता है तो दूसरे मैच में उनको ऊपर प्रमोट करते हैं। तो ऐसा कुछ हो सकता है आज की मैच के अंदर, कंफर्म नहीं है लेकिन कुछ हो सकता है। आ, बात करें यहाँ से जहरन अल्फर्ड की, तो ओवर्स पूरी करवा रहे हैं। लगभग तीन बार उन्होंने एक एक विकेट निकाली है, बाकी ओवर्स पूरी करवा रहे हैं तो विकेट लेने के चांसेस उनके पास रहते हैं। तो यहाँ से अल्फर्ड को जरूर अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। टाइम डायल वेरी इंपॉर्टेंट रहेंगे। दो विकेट पहली मैच के अंदर निकाला, लास्ट मैच के अंदर भी दो विकेट निकाल दिए, तो विकेट लेने के यहाँ से उनकी जो क्षमता है वो काफ़ी अच्छी है, यहाँ से इनको जरूर ट्राई कर, कर सकते हैं हम लोग। बाकी मॉलोन को डिफरेंशियल चॉइस पर इनको ट्राई करिएगा। आप चार मेंबर खेलते हो, पांच मेंबर खेलते हो या फिर ग्रैंड लीग वगैरह खेलते हो तो तभी उसमें ट्राई करिएगा। बाकी स्मॉल लीग में थोड़े से रिस्की हो सकते हैं। बाकी प्लेयर्स काफ़ी अच्छा है, कभी भी आपको विकेट लेता हुआ नजर आ सकता है। एंसिल नेड तो पहली तीन मैच खेले नहीं था, पिछले दो मैच खेले उसमें भी कुछ खास परफॉर्मेंस रहा नहीं उनका, तो इनको लेना खतरे से खाली नहीं, यहाँ से रिस्की प्लेयर है। तो इनको ग्रैंड लीग वगैरह में भी अगर पाँच छः टीम बनाते हो तो वहाँ से एक आधी टीम में ट्राई करना है। बाकी बेंच की बात करते हैं, उस्मान मोहम्मद है, यहाँ से एम की जोसेफ है और यहाँ से एजेकिल जोय फील्ड है। तो इनमें से अगर कोई खेलेगा तो इनके स्टेट्स आपको टेलीग्राम में जरूर प्रोवाइड करवा दूंगा, तो टेलीग्राम से जुड़ना बिल्कुल मत भूलिएगा। आइए बात करते हैं यहाँ से ब्लू डेविल्स के, तो छः मैच खेले जहाँ से पाँच मैच वो जीत के आ रही है, एक मैच वो हार के आ रही है। टेशन कास्ट्रो जो कि ओपनिंग करवा रहे हैं, जबरदस्त फॉर्म में चल रहे हैं, चौबीस पच्चीस रन की इसके पहले सेवेंटी सेवन किए थे और लास्ट मैच के अंदर तो चार गेंदों की ओवर की थी जहाँ पर दो विकेट भी निकाले थे। तो यहाँ से कास्ट्रो वेरी इंपॉर्टेंट पिक बनते हैं अभी एज ए प्लेयर हमें लेके जाना है। बाकी कैस्ट्रॉन थर्टन ने भी पिछले दो मैच के अंदर छः छः रन किए, हालांकि अगर बीच में पॉइंट नहीं होता तो छियासठ हो सकते थे जॉक सपाट, लेकिन इतना कुछ खास परफॉर्मेंस रहा नहीं, लेकिन लास्ट मैच के अंदर ऊपर जरूर खेले थे। तो यहाँ से एक बार ज़रूर ट्राई कर सकते हो, क्योंकि ऊपर खेलेंगे तो रन बनाने के चांसेस उनके पास रहते हैं। बात की यहाँ से इजाइल रज़ा की बात करूँ तो पहले ओपनिंग करवा रहे थे तो इतना कुछ खास परफॉर्मेंस रहा नहीं था, लेकिन पिछली दो मैचेस से नीचे खेल रहे तो ऐसे पच्चीस और इक्कीस रन का स्कोर किया, तो यहाँ से अभी हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो बन सकते हैं। बाकी ओवरऑल रिकॉर्ड्स भी उनके काफ़ी अच्छे हैं, पाँच सौ नब्बे रन है चौदह मैचेस के अंदर, तो इनको जरूर लेके जाएंगे हम लोग। गुली ने स्टार्टिंग में ज़बरदस्त परफॉर्मेंस दिया, लेकिन पिछली दो मैचेस में बात करूँ तो इतना कुछ खास परफॉर्मेंस रहा नहीं, तो इनको लेकिन फिर भी हम लोग अवॉइड नहीं कर सकते, क्योंकि यहाँ से उनको बैटिंग सेक्शन में दिखेंगे आपको और यहाँ से बैटिंग सेक्शन में हमारे लिए वेरी इंपॉर्टेंट पिक बन सकते हैं, एज ए प्लेयर लेके जाना है। नवीन स्टुअर्ट हर एक मैच के अंदर विकेट निकाल रहे हैं। पिछली दोनों की मैच की, की बात करूँ तो पहले तीन मैच के अंदर उनको जरूर विकेट नहीं मिला, लेकिन पिछले दो मैचेस के अंदर पांच विकेट निकाले उन्होंने, तो इनको जरूर ट्राई करना है हमें एज ए प्लेयर लेके जाएंगे हम लोग।
और बाकी पूरी ओवर्स करवा सकते हैं। इनको जरूर ट्राई करना है। रियाड एमिरेट लास्ट मैच में हमारे वाइस कैप्टन थे, यहाँ से उन्होंने तीन विकेट निकाल दिए। मैं ऐसे नहीं बोला, एक बार टेलीग्राम में जाके जरूर चेक करिएगा। बाकी इस मैच के अंदर भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट बन सकते हैं। इवन कैप्टनशिप, वाइस कैप्टनशिप अभी भी मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि इसको दे सकते हो, क्योंकि यार पर्सनली पर्सनली बात करूँ तो मुझे ये प्लेयर बहुत ही पसंद है और यहाँ से काफ़ी लीग के अंदर बड़ा परफॉर्मेंस करता हुआ आ रहा है। खैरी पेरी तो उन उनके पास हमारे हमारे लिए बहुत ही सारी एक्सेप्टेशन है, लेकिन उनका इतना सारा परफॉर्मेंस रहा नहीं अच्छा। बाकी उनके जो आंकड़े बोल रहे हैं यहाँ से काफ़ी अच्छे बोल रहे हैं। बाकी इंटरनेशनल मैचेस के अलावा बंदा है, लेकिन फिर भी यार इतना कुछ खास परफॉर्मेंस दिया नहीं। हो सकता है इनसे पास एक्सेप्टेशन रख सकते हो और इनके ऊपर इनको छोड़ना थोड़ा सा रिस्की हो सकता है, क्योंकि यार इंटरनेशनल प्लेयर है, कभी भी अच्छा परफॉर्मेंस कर सकता है। पहली दो मैच के अंदर एक एक विकेट निकाला, पिछली तीन मैच के अंदर विकेट नहीं मिला। आ, लेकिन फिर भी एक बार जरूर अगर जनता लेके ना जाए तो भी आप डिफरेंशियल चॉइस पर इनके ऊपर जरूर ट्राई कर सकते हो। काफ़ी अच्छा प्लेयर है, कभी भी आपको विकेट लेता हुआ नजर आ सकता है। तो विकेट कीपिंग सेक्शन में यहाँ से आपको कटवारू दिखेंगे, जो कि ओवरऑल तो ठीक ठाक परफॉर्मेंस दे रहे थे, लेकिन लास्ट मैच के अंदर आठवें नंबर पर बैटिंग करने के लिए आ गए थे, तो अभी थोड़े रिस्की हो सकते हैं हमारे लिए। आ, बाकी अगर कोई अच्छी चॉइस ना मिले तो यहाँ से इनको ट्राई कर सकते हैं। अंसिल बगन तो इंपॉर्टेंट है, हर एक मैच के अंदर विकेट निकाल रहे हैं तो हमारे इंपॉर्टेंट प्लेयर है, इनको लेके जाएंगे। शा, शारोन लेविस तो ये भी पिछले दोनों ही मैच से विकेट निकाल रहे हैं, तो देख लेते हैं इनके बारे में लास्ट में बात करते हैं। लेकिन यहाँ से ओसोनो की बात करें तो ये इतने इंपॉर्टेंट नहीं रहने वाला है, स्मॉल लीग में मैं बिल्कुल प्रीफर नहीं करता। इनको भी आप पाँच छः टीम बनाते हो तो एक आधी टीम में ट्राई कर सकते हो। बाकी बेंच की बात करें तो यहाँ से सिरजू और सिमोन्स, यहाँ से एकवे क्रैग और यहाँ से ईसाया विलियम्स, तो इनमें से जो भी खेलेगा इनके स्टेट्स आपको मैं टेलीग्राम में प्रोवाइड करवा दूंगा, तो टेलीग्राम से जुड़ना बिल्कुल ना भूलेगा। तो आइए चलिए देख लेते हैं हमारी फैंटासी टीम कौन सी रहने वाले, कौन से प्लेयर को लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से अवॉइड करके जा सकते हैं। तो विकेट कीपर में मैं यहाँ से शहजाद अली के साथ जा रहा हूँ, क्योंकि लास्ट मैच के अंदर उन्होंने थोड़ी सुपर बैटिंग की थी, कटवारू काफ़ी नीचे बैटिंग किए थे, तो आप अगर कटवारू के साथ जाना चाहो तो भी जा सकते हो। बाकी बैटिंग सेक्शन में से यहाँ से एवन लेविस है, यहाँ से जे गुली और यहाँ से कास्ट्रो को पिक किया है। यहाँ से आई रजा मुझे काफ़ी अच्छे प्लेयर लगे, इनको जरूर ट्राई कर सकते हो अपनी टीम के अंदर। कालीचरण भी अच्छी चॉइस है, लेकिन थोड़े से रिस्की रहेंगे। थर्ड ने लास्ट मैच की बात करें तो दो विकेट निकाल दिए थे जीरो पॉइंट चार ओवर्स की गेंदबाजी करते हुए, तो रेगुलर बेसिस पर ओवर्स करवाते नहीं तो थोड़े से रिस्की हो सकते हैं। बाकी इनको ट्राई कर सकते हो डिफरेंशियल चॉइस पर जरूर। ऑलराउंडर सेक्शन की बात करते हैं यहाँ से रियाड एमरेट, यहाँ से एम डायल, स्टुअर्ट और यहाँ से इमरान खान को पिक किया है। खैरी पेरी काफ़ी अच्छी चॉइस है, डिफरेंशियल चॉइस पर इनको ट्राई कर सकते हो और यहाँ से एल्फ्रेड को ट्राई कर ट्राई कर सकते हो। दोनों ही प्लेयर्स काफ़ी अच्छे हैं तो इनको जरूर अपनी रडार में रखिएगा। बाकी यहाँ से बॉलिंग सेक्शन में राम डायल, यहाँ से लेविस और यहाँ से भगन को पिक किया है। बाकी वी मोहन हो गए यहाँ से और ये मलन को ट्राई कर सकते हो। बाकी कुछ टीम मेरी इस तरह से रह सकती है। कैप्टन हमारे रहेंगे यहाँ से लेविस, नो डाउट यही हमारे कैप्टन रहने वाले, वाइस कैप्टनशिप के तौर पर यहाँ से रियाड एमिरेट हमारी टीम में रहने वाले हैं। तो कुछ इस तरह से टीम रह सकती है, लेकिन याद रहे ये डेमो टीम है, फाइनल टीम आपको मिलेगी फाइनल लाइनअप के बाद टेलीग्राम में, तो टेलीग्राम से जुड़ना बिल्कुल मत भूलेगा। नीचे डिस्क्रिप्शन में ऑलरेडी मैंने लिंक अटैच कर दिया है, इनकेस अगर लिंक वर्क ना करे तो टेलीग्राम में जाकर आप सर्च भी कर सकते हो फैंटासी DECENT CHALLENGER, या फिर आप सर्च कर सकते हो at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा, सिंपली उसे ज्वाइन कर लेना है। तो यहाँ पर अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को आप लाइक और शेयर कर सकते हो। बाकी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। एक बार और आपको रिमाइंडर दे रहा हूँ, क्योंकि यार फाइनल अपडेट और यहाँ से जो भी अच्छी मैचेस होगी, जहाँ से आपकी विनिंग अच्छी हो सके, सारे मैचेस की वीडियो आपको जल्दी से जल्दी मिलते रहे। तो हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक आप पूरा वीडियो देखते रहो, अच्छा एनालिसिस करते रहो, अच्छी टीम बनाते रहो, अच्छी विनिंग करते रहो और यहाँ से टेलीग्राम से और यूट्यूब से दोनों से जुड़ते रहो, क्योंकि आपकी अच्छी विनिंग हो सकती है। तो मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।